अब आपको दिखाते हैं सर्व शिक्षा अभियान का हाल आठ लाग की लागत से बना मिडल स्कूल पर दानदाता नहीं कर लिया है कबजा और स्कूल बन गया है तबेला मिडल स्कूल की कक्षाओं को प्रात्मिक शाला भवन के साथ में ही लगाया जा रहा है खास बात यह है कि जानकारी के बावजूद आज तक प्रशासन ने कोई कारवाई नहीं की है श्राजपूर के डोकर गाउं का शासकी मिडल स्कूल लेकिन यहां कक्षाओं नहीं लगती बाहर ही आपको बंधे जानवर नजर आ जाएंगे अंदर जाएंगे तो और हैरानी होगी किसी कक्ष में लकडियां भरी हैं तो कहीं प्यास का गोदान बारिश में जानवर भी अंदर ही बांधे जाते हैं जिन बच्चों के लिए ये स्कूल बना था वो ब्रात्मिक शाला के एक कक्ष में बैठ रहे हैं पांचवी से आठवी तक की क्लास एक ही कक्ष में लगती है असल में साल 2008 में मिडल स्कूल के लिए गाउं के करण सिंग राजपूत ने जमीन दाम दी थी इसके बाद कलेक्टर ने कब्जा लेकर आठ लाग के खड़ से स्कूल भवन बनवा दिया लिकिन दान दाता की नियत बदल गई और उन्होंने वापस कब्जा कर लिया खास बात ये है कि इसकी शिकायत सर्वशिक्षा अभियान अधिकारी तक भी पहुँची जाज भी हुई लिकिन कारवाई नहीं की गई शासन शिक्षा की गुणवत्ता और पहुँच के लिए दावे करता है बजट दिया जाता है लेकिन उसकी हकीकत आपके सामने है कि अधिकारी एक स्कूल पर बेजा कब्जा भी नहीं हट पा पा रहे समय के लिए शाजापुर से आशुतो शर्मा